मेरी और उसके हजबन ही दोनों डिसकस कर रहे थे यह एक्चुल में अपने बेट स्टीफन को बढ़ाई के लिए कई दूर भेजने वाले हैं यह अभे भी सोच रहे हैं मेरी को लग रहा था यह शायद ही गलट डिसीजन है पर उसके हजबन कहते हैं हमारे पास और कोई आप्शन नहीं उन्होंने बहुत सारी चीज़े ट्राय की थी पर स्टीफन बहुत ही ज़ादा ट्रबल क्रेट कर रहा था उसे दूर भेजना यही उन्हें सही लगता है स्टीफन के जाने के बाद मेरी लेक के बास बैटकर उसके बज़पन की सब विडियोस देखती है उसके याद आ रही थी स्टीफन गाडी में अपने फादर पर बहुत गुस्सा हो गया वो कहता है तुम ही यह सब चाहते हो मदर कभी भी ऐसा बोलेगी नहीं फादर कहते हैं यह तुम्हारे लेक कोई भी पनीशमेंट नहीं हम दोनों से भी तुम्हारा भरा ही जाते है स्टीफन डिस्टब हो चुका था फादर उसे समालने की कोशिश करते हैं पर इनकी फाइट में इन दोनों का एक्सिडेंट हो गया फादर की इसमें टेथ हो गए स्टीफन पूरी तरीके से पैरलाइस तो चुका है अब थोड़े मंज गुजर गए पस स्टीफन में कोई भी सुधार नहीं हुआ उसका सारा खयार यह मैरी को यह रखना पड़ता है वो उसे खुद अपने हाद से खाना खिलाती है उसका सब कुछ उसे ही करना पड़ता है टीवी पर हम नोटिस करते है कि हाँ बड़ा सा स्नोस टॉम आने वाला है मैरी एक साइकोलोजिस्ट थी उसका एक छोटा सा लड़ का जिसका नामे टॉम येक पेशन्ट था एक्चुल में टॉम के पैरेंस नहीं थे वो फॉस्टर होम में रहा करता है वो उससे सही नहीं लगता बहुत सारे टॉबल क्रेट करता है लड़कों से जगड़ा कर लेता है उसकी इस टॉबल की वज़े से उसे अलग-अलग फॉस्टर होम में शिफ्ट किया जाता है इस बार भी थोड़ी टाइम तक वो मैरी का पेशन्ट था उसने स्कूल में कुछ बच्चों को मारा और उसका ट्रांसपर होने वाला है मैरी कहती है कि मेरे साथ अगर वो और थोड़े टाइम तक ठेरेपी करता रहा तो शाहिद हम प्रोग्रेस कर सकते है मैरी अपने हर पेशन्ट को हेल्प करना चाहती थी गवर्मेंट के ओफिसर ने सुना नहीं और वो टॉम को लेकर जाती है नेकसे मेरी अपने खुद के साइकोलोजिस से बात कर रही थी उससे कहती है कि वह स्टीफान को अकेले मैनेज नहीं कर सकती और उसे एक केर हाउस में रखने वाली है यहाँ बातों बातों में पता चला कि एक्चुल में स्टीफान को कही दूर भेजने का प्लान यह मैरी का ही था वो एकी टाइम पर उसकी मदर और साइकोलोजिस नहीं हो सकती थी उसे बहुत ही बुरा लगता है कि स्टीफान को उसने दूर भेजा और अब वो बहुत ही जादा दूर चला गया है इस हालत से वो आपस नहीं आ सकता रात में जब वो स्टीफान को बात देती है तो पानी में डुबा कर उसने उसे मारने की कुशिश की पर यह सिर्फ उसका एक ड्रीम था वो इस ड्रीम से उठी उसे बाहर कुछ आवाज आ रही थी उसे लगा कि उसके गराज में कोई घुस आया है वो पुलिस को कॉल कर दिया पर जब उसने देखा तो टॉम ही था या उपने फॉस्टरोम से भाग आय था उसने पुलिस को घर आने से मना कर दिया वो टॉम को घर में लेकर जाती है और गवर्मेंट ओफिसर को उसने कॉल कर दिया टॉम फेसे सिस्टम में जाना नहीं जाता था तो यहां से बाहर भाग गया मैरी न उसे ढूणने की बहुत कोशिश के पर ढूण नहीं पाई अगली सुबह उसके घर पर पुलिस आये वो कहते है इतने टाइम तो वो स्नो में था अब तक शायद उसकी डेथ हो गई होगी मैरी टॉम के लिए बहुत वरिड थी आज रात फेसे उसके नीन खुल गए वो बाहर जाकर देखती है तो बहुत सारे रकुन्स के आवास था वो जल्दी से भाग कर घर में आ रहे थी तब ये एक हाथ ने तरवाजब बन होने से रोक लिया ये हाथ विल्चेर पर स्टिफन का था ये भी उसका एक सपना ही है ये सब की बीचे का रिजन आपको आगे पता चलेगा निज्डे मैरी अपने और एक पेशन को ठीट कर रहे थी वो भी टॉम के बारे में बात करता है याता है अब तो उसकी डेथ हो गई होगी बाहर मैरी इस पेशन के फादर से मिले फादर का नाम था डग डग ने का यहाँ बड़ा स्टॉम आने वाला है तुम्हें आ रहना नहीं चाहिए मैरी ने का मेरा सन पैरलाइस्ट है तो मैं यही रहना पड़ेगा डग मैरी को डेट के लिए पूछता है मैरी ने का कि अभी अभी मेरे हस्बन की डेथ हुई है यह सुनकर डग को बहुत बुरा लगा वो यहाँ उस पर गुस्सा हो गई थी आज रात मेरी ने टॉम को अपने बेडरूम में देखा वो उसके पास आकर उसे शान रहने के लिए कहता है वो आज रात रियलाइस करती है यह सिर्फ एक ड्रीम था वो इन ड्रीम से बहुत ही ज़ादा डिस्टरब हो गई वो अपने तेरविस्ट को कॉल कर दिये कहती है वो सब कुछ बहुत ही रियल लग रहा था तेरविस्ट कहता है आज कल तुम बहुत ही स्ट्रेस में हो इसी वज़े से यह सब चीज़े इमेजिन कर रही हो मैरी को लग रहा था यह शायद टॉम की डेथ हो चुकी है और उसका घोस रात में उसे देखने के लिए आया था उसका साइकोलोजिस कहता है शायद तुमारे नीन डिस्टरब हो रही है तो इसी वज़े से यह तुम इमेजिन कर सकती हो तुमने मुझसे पहले बात की थी जैसे स्टीफन बड़ा हो रहा है तो तुमें लगता है तुम उसे खोई रही हो शायद उसी के बच्पन का रोप तुमारे सपने में आता है मैरे भी इन सब बातों को जाने देती है साइकोलोजिस ने उसे एडवाइस किया कि तुम अपने बलड टेस्ट करवा लो उसके बलड लेने के लिए फिर एक लेड़ी आई उससे कहती है तुमारा बलड प्रेशर बहुत ही हाई है शायद उसकी हेल्थ यही रीजान है वो सब कुछ देख रही है बात में उसकी असिस्टन उसे मिलने के लिए आई असिस्टन गहती है इस उपर शॉप में मैं डग से मिली थी उसने तुम से जो भी बात की तो इसके लिए उसे बुरा लग रहा था मैरी कहादी कि मैरी ही गलती थी मैं उस पर चीड गई थी वो उसने फिर डग को कौल किया रात में डिनर करते है यह दोनों डिसकस करते है कि जिस तरीके से बच्चे बड़े होते है तो लगता है कि वो अलग ही परसन है यहाँ में पता चलता है मैरी एक्चुली स्टीफन की स्टेप मदर है वो बहुत ही छोटा था तिवे उसकी मदर की डेथ हो गई थी बच्पन से मैरी ने उसे बड़ा किया है वो जब आधी रात में उठी तो उसे स्टीफन कई भी मिल नहीं रहा था लॉंडरी के होल से कुछ आवाज आता है तो उसे देखती है तो उसमें से एक हाथ उसे पगड़ लेता है वो अपने आपको छुडाने की बहुत कोशिश करती है और यही करते करते सो गई थी सुबह उसे लगा इशायद यह सब उसका सबना था स्टीफन अपने बेड में है वो जब उसके पास आई तो उसके गाल पर कुछ माक्स है तो और भी ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है साइकलोजिस ने का तुमारे रिपोर्ट आने दो फिर हम बात करेंगे टीवी पर नियूज आती है कि टॉम की डेथ हो चुकी है उसे बहुत बुरा लगा रात में अपने वेस्टर्ब में कुछ चीज़े जब वो रख रही थी तो उपर डग आ गया उसे कहता है आज रा स्टॉम आने वाला है अगर तुम चाहो तुम मेरे साथ चल सकती हो मेरी उसे मना कर देती है डगने का कि टॉम की डेथ नहीं हुई उन्हें जो लड़का मिला था वो कोई और था मेरी को सुनकर अच्छा लगा स्टॉम के लिए सब को जो रेडी कर रही थी तु डग को यहां से जाने के लिए गहती है रात में अपने थेरेविस्ट से फेसे उसने बात कि थेरेविस्ट उस पर बहुत ही गुसा था वो कहता है तुम तुमारे मेडिसन को मिक्स कर रही हो अगर तुमें नीन की गोलियों की जरूरत थी तुम मुझे बता देती स्टीफन की गोलिया लिने की क्या जरूरत थी तुमने अपनी और स्टीफन दोनों की जान खत्रे में डाली मैरी ने ऐसा कुछ भी नहीं किया था अब वो इसके बारे में बात नहीं करना चाहती थी और वहाँ से चली जाती है उससे उसका वीडियो कॉल आन रहे गया है बेस्मेंट से उससे कुछ आवाज आए ये वो देखने के लिए गई तो उसके पीछे टॉम था तब वी पीछे से स्टीफन आकर उसे बेहुश कर देता है साइकोलोजिस ने स्काइप पर नोटिस किया कि स्टीफन घर में खूम रहा है तो देखकर डर जाता है अब स्टीफन ने डारेकली मैरी को बान दिया है वो बुशती कि तुमें कर कह रहे हो स्टीफन कहता है जिस तरीके से तुम मेरा खैल रखती थी अब वैसे मैं तुमारा खैल रखूँगा मैरी बुशती है क्या है मेरा सब सपना है स्टीफन कहता है कि नहीं एक्सिडन की बाद में मूँ नहीं करना चाता था तुम सब लोगों को लगा कि मैं पैरलाइस्ट हो चुका हूँ मैंने फिर वैसा ही नाटक किया सब कुछ परफेक्ट था पर तभी टॉम आ गया उसके लिए तुम मुझे दूर भेजना चाती थी मैं उसे घर में रहने नहीं दे सकता मैरी कहती कि क्या तुमने उसे मार डाला स्टीफन कहता है कि उस जिन्दा है पर तुम हमेशा मेरे आलावा किसी और कोई प्रायरिटी देती हो इस सब का मतलब है मैरी जो भी रात में देख रही थी उसके घर में टॉम है ये सब सच था स्टीफन से बच कर वो घर में छुप रहा था बेस्मेंट में एक डनल है इसके बाद लॉंडरी रखने के लिए जगा है ऐसे करते करते घर में छुपता रहता है अब स्टीफन टॉम को मार डालेगा यानि कि मैरी के साथ अकेला रह सकता है साइकोलोजिस स्टीफन को देखकर डारेटली अब मेरी के घर आ रहा था उसने पुलिस को भी कॉल कर दिया स्टीफन टॉम को मारने के लिए जला गया और मेरी के हाथ बंदे हुए थे उसने बहुत ट्राय किया और अबने आपको छुडा लिया स्टीफन मेरी को गो लिया देता था तो इसी वाचे से राथ में वो भेहोष हो जाती थी उसे अजीब से सबने आते थे मेरी बेसमेंट में आई स्टीफन ने टॉम को बाढ़ दिया है और उसे मारने के लिए अब वो रेडी हो रहा था मैरी कहती है कि बले जासा कुछ भी मत करो स्टीफन कहता है मुझे तुम टॉम के साथ रिपलेस कर रही हो मैं ऐसा होने नहीं दे सकता मैरी उसे समझाती है तुमारे साथ जो भी हुआ वो सिर्फ एक एक एक्सिटन था स्टीफन कहता है कि वो कोई भी एक्सिटन नहीं था मैं तुम से दूर ना जाओ इसलिए मैं कुछ भी कर सकता था उसे लगता है उसने जान बुश कर अपने फादर को मार दिया एक्सिटन के बाद उसे मिंटल प्रॉलम आ चुका है मैरी जोर से स्टीफन को मारती है टॉम को लेकर बेस्मेंट बन करकर उउपर आ गई टॉम बहुत ही डर चुका था तो क्लोजेट में छुप जाता है मैरी बाहर जाकर ऐसा दिखा दिया जैसे वो भाग चुकी है पर वो फिल से घर में अंदर आ गई स्टीफन ने बेस्मेंट का दर्वाजा तोड़ दिया पूरे घर में उने ढून रहा था उसने बाहर जाकर देखा तो मैरी के स्टेप्स उसे दिखे पर वो बहुत स्मार्ट है वो समझ गया उसे कहा था कि मुझे दूर भीजना है वो मुझे प्यार करती है हम दोनों को कोई भी जुदा नहीं कर सकता तो इसके पास स्टीफन सारे घर को लॉक कर रहा था वो उपर खिड़ क्या बन करने के लिए गया तब ये मैरी बाहर जाकर देखती है तो डग की बॉड़ी पड़ी हुई है डग मैरी को डेट कर रहा था स्टीफन को अच्छा नहीं लगा तो इसी वज़े से उसने उसे भी मार डाला मैरी ने साइकोलोजिस को जखमी देखा साइकोलोजिस कहता है उसे जो भी लगता है इसे तुम हाक हो इसे से उसे तुम कुड्रोल कर सकते हो जल्दी से मैरी टॉम को किचन मे लेकर जाती है वहा की विंडो से उसे बाहर निकल दिया जल्दी से स्टीफन वहाँ पर पहुँच रहा टॉम को मारने वाला था मैरी उसे रोक लेती है कहती है अब वो दूर चला जा चुका है अब सिर्फ हम दोनों ही रहेंगे हमेशा के लिए वो मैरी को भी हड करता तब टॉम ने एक distraction create किया मैरी एक पैन से स्टीफन को घायल कर देती है टॉम और मैरी फिर जल्दी से इस घर से बाहर निकल गए स्टीफन अभी भी होश में था तो उनकी पीछे भागता है यह भागते भागते लेक की बोट के पास जा रहे थे मैरी पीछे थी तो स्टीफन उस वर वार कर देता है टॉम को मारने के लिए वो आगे चला गया वो टॉम को पाने में डुबा रहा था भागते भागते मैरी टॉम को बचाने के लिए आई स्टीफन का यह हैमर लेकर उसे वो मार डालती है मैरी तो स्टीफन को उसके एक्सिडन में लॉस्ट कर चुगी थी जो स्टीफन लोट कर आया वो स्टेबल नहीं था वो टॉम को मार डालता तो उसके पास और कोई भी आप्शन नहीं था हम देखते हैं मुवी में कुछ टाइम गुज़र चुका है मैरी टॉम को अफिशली अडॉप कर लेती है ये दूनों अलग सीटी में चले गए टॉम उसके साथ खुश था इसी तरीके से